Hello guys, welcome to my channel. मैं हूं मोहम्मद शर्जील खान, आजमगढ़ माहौल यूपी से। आप लोग थंबनेल देख के समझ गए होंगे। वाला जो है पंखी हम लोग बनाएंगे और इसमें जो है ये फैब्रिक लेना है और ये दो पल्ले में रखना है। उसके बाद मार्किंग करके और फिर ये काट लेंगे। ये देख सकते हैं आप, ये कटिंग हो चुका है और इसके अंदर ये स्टिचिंग वाला भी है और इसके अंदर हमने लेस भी यूज़ किया हुआ है। अब ये है, ये बकरम है, बकरम के साथ फोम भी यूज़ किया है और उसके साथ plastic bori भी लिए हुए हैं। ये और डंडी और ये फोफी है। अब इसको हम लोग एक फोम के साथ और एक बकरम के साथ इसको हम लोग पहले सिलाई मार लेंगे, स्टिचिंग कर लेंगे। और हाँ गाइस, अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। ये ऐसे ही हम स्टिचिंग इसके में मारेंगे सीधा सीधा, उसके बाद फिर हम क्रॉस में स्टिचिंग करेंगे। और ये जो हम लोग ये फैब्रिक लिए हुए हैं, ये बोस की फैब्रिक है। अब आपको जो भी फैब्रिक लेना हो आप लेके सिल सकते हैं। ये हम लोग एक मार लिए और जो इसमें बढ़ा हुआ रहता है साइड से कपड़ा, उसको हम लोग फिर काट लेते हैं। और ऐसे अब ये हम क्रॉस स्टिच करेंगे, वो भी ऐसे ही मार लेंगे और थोड़ा से मतलब हल्का एक एक इंच का गैप दे के ये हम लोग ये एक तरह की design बन जाती है स्क्वायर स्क्वायर वाली। ये जो पंखा बन रहा है इसका जो प्राइस है ये सोलह सौ रुपये दर्जन वाला है। अगर किसी को सिलना है तो वो तो अपने घर पे बना सकता है, अगर किसी को ऑर्डर करना होगा तो वो ऑर्डर कर सकता है। इसका जो है ये सोलह सौ रुपये दर्जन में आएगा और ये तीन या चार कलर में बनेगा। अभी जब आगे आप लोग देखेंगे जब पूरा फाइनल हो जाएगा। अब ये हमने सीमेंट की बोरी भी लिया है। अब ये क्या करेंगे कि plastic bori और वो एक पल्ला लेके हम लोग पहले साइड से हल्का से सिल लेंगे। कहना यह कि ये लंबा स्टिच करके सिर्फ फंसाना है, मकसद इसका इतना है कि इसको फंस जाए ये। और फिर उसके बाद हम लोग इस साइड से जो भी बढ़ी रहेगी प्लास्टिक उसको कटिंग कर लेंगे। देख सकते हैं यहाँ से हम लोग सिल लिए। उसके बाद ये हम लोग कटिंग कर लेंगे। अभी अब ये जो दूसरा वाला पल्ला है वो दूसरे पल्ले को उसी पर रख के अटैच करके और फिर एक सिलाई मारेंगे। ये देखिए दूसरा पल्ला, उसको भी रख के ऐसे ही उसको भी सिलाई मार के फिर उसके बाद हम लोग मगजी वाला कपड़ा लगाएंगे। ये जो पंखा है, इस ये पंखा मगजी वाला है, मतलब ये पलटने वाला नहीं है। ये दोनों पल्ला मिला के और सिल के वैसे वो बन जाता है। अब ये हमने दोनों पल्ला मिला लिया है। अब ये दोनों पल्ला मिलाने के बाद अब फिर इसमें मगजी लगाएंगे। अब मगजी आदमी कंट्रास्ट भी लगा सकता है, कंट्रास्ट कपड़े का, और या तो फिर सेम ही लगाए। अब ये हम लोग मगजी लगा रहे हैं। फिर इसे पलट के अच्छे से करके फिर इसको ऐसे ये लगा देंगे, ये मगजी फाइनल हो जाएगा। और फिर उसके बाद हम लोग डंडी की तरफ, डंडी इधर लगेगी उसकी तरफ ये वाला कपड़ा जो डंडी को कवर करता है वो कपड़ा भी स्टिच कर लेंगे। ये देखिए, ये हो गया डंडी को कवर करने वाला, और जो साइड में थोड़ा सा बढ़ा रहता है उसको छांट लेने का, ये ऐसा डंडी का लग जाएगा। अब इसके हम लोग अंदर हम लोग लेस यूज़ करेंगे। और ये जो लेस लगा हुआ है, ये लेस दोनों साइड से लगाया गया है, मतलब ये कि ये उल्टा और सीधा ये दोनों तरफ एक जैसा दिखाई देगा। अगर यही एक ही तरफ लेस होता तो फिर उल्टा मालूम पड़ता कि हाँ ये साइड वाला उल्टा है, मगर हम लोगों ने दोनों तरफ लगाया है। और हाँ, हमारे यहाँ कैश ऑन डिलीवरी अवेलेबल है। इंडिया में कहीं भी हो सात से दस दिन के अंदर घर बैठे पीस मिल सकता है। और उसका जो कुरियर का चार्जेस, जो डिलीवरी का चार्जेस होता है, वो सौ से लेके सौ, एक सौ बीस, डेढ़ सौ, दो सौ जैसा होगा, जैसा वेट के ऊपर होता है। अगर ये वाला पंखा जो आप देख रहे हैं, ये वाला अगर आप मंगाते हैं एक दर्जन, तो ये मान के चलिए कि ये वन थर्टी, वन फोर्टी तक जाएगा एक दर्जन का, ये कुरियर चार्ज जो होता है। अब यहाँ देख सकते हैं ये पूरा फाइनल बना हुआ है और बहुत ही खूबसूरत ये लगता है पंखा, देख सकते हैं। और वैसे ही दूसरे साइड भी है, क्योंकि ये दोनों तरफ लेस लगा हुआ है, उसमें उल्टा सीधा नहीं, ये दोनों तरफ से सीधा ही है। चलिए गाइस, फिर हम नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं।